एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं हमारे आज के इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा पाँच ऐसे लोन एप्लीकेशन के बारे में जिससे आप घर बैठे बिल्कुल पर्सनल लोन ले सकते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ कि ये जो पाँच एप्लीकेशन है, पाँच एप्लीकेशन के लिए जो डॉक्यूमेंट का क्राइटेरिया रहेगा वो सेम रहेगा। इसमें किसी भी प्रकार का जो है आपको अलग से कोई डॉक्यूमेंट नहीं देना पड़ेगा। जो डॉक्यूमेंट मैं आपको बताऊंगा ये चारों पांचों एप्लीकेशन पे ये डॉक्यूमेंट सेम चलेगी। तो सबसे पहला एप्लीकेशन जो आता है वो आता है नाभी लोन एप्लीकेशन, और ये सारे एप्लीकेशन एनबीएफसी से रजिस्टर्ड है, इसमें किसी भी प्रकार के धोखाधड़ी के चांसेस नहीं है। तो सबसे बात कर पहले करते हैं हम लोग नाभी लोन एप्लीकेशन का। तो नाभी लोन एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लोन, लोन का एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, आप वहां से डाउनलोड करते हैं, कर सकते हैं। पांचों लोन एप्लीकेशन का जो है लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो एप्लीकेशन आता है वो आता है नाभी लोन एप्लीकेशन। तो नाभी लोन एप्लीकेशन को सबसे पहले यदि आप डाउनलोड करेंगे तो डाउनलोड करने के बाद जब इसको ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले चले जाना है आपको कैश लोन के अंदर। जैसे आप कैश लोन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से लिखा हुआ मिलेगा, लोन अप्रूवल लेस देन दो मिनट, यानी कि दो मिनट्स के अंदर आपका लोन अप्रूव कर दिया जाएगा। तो इसमें डॉक्यूमेंट की बात करते हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगता है इस एप्लीकेशन के रिगार्डिंग नहीं, जो मैं पांच एप्लीकेशन बताऊंगा पांचों में सेम डॉक्यूमेंट चलेगा। तो आपको सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड देना है और आपका लोन अप्रूव हो जाएगा। यहाँ से आपको क्या-क्या देना है, आधार कार्ड और पैन कार्ड, और आपका लोन अप्रूवल हो जाएगा। यहाँ से सबसे पहले आपको बेसिक डिटेल्स फिल करना है। बेसिक डिटेल्स के अंदर आप अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे। वर्क प्लेस, वर्क डिटेल्स आपको शेयर करना है। वर्क डिटेल्स के अंदर आप अपना PAN card, employment type and monthly income को शो करेंगे। पैन कार्ड तो सभी के पास होगा। एम्प्लॉयमेंट टाइप में दो टाइप का एम्प्लॉयमेंट आता है, एक आता है सैलराइड पर्सन, एक आता है सेल्फ एम्प्लॉयड। सैलराइड वही भरेंगे जो कहीं पे सैलरी बेसिस पे काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, जिसको सैलरी स्लिप मिल, स्लिप मिलता है। और सेल्फ एम्प्लॉयड वही भरेंगे जो बिजनेस करते हैं या फिर स्टूडेंट है, और मंथली इनकम कुछ वेरीफाई कर देना है। उसके बाद आपको आपका लोन ऑफर शो होगा और उसके बाद बैंक डिटेल्स भर करके आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करके आप अपना जो लोन अमाउंट है उसको बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो पहला जो लोन एप्लीकेशन था वो था नाभी लोन एप्लीकेशन, और इन सभी लोन एप्लीकेशन को आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं और सभी एप्लीकेशन एनबीएफसी से रजिस्टर्ड है। चलिए हम दूसरा एप्लीकेशन की ओर जाते हैं। दूसरा एप्लीकेशन जो आता है वो आता है Branch loan एप्लीकेशन। इसको ओपन होने देते हैं।
तो यहाँ से हम लोग दूसरा जो लोन एप्लीकेशन है वो है Branch लोन एप्लीकेशन। तो Branch लोन एप्लीकेशन को जब आप डाउनलोड करेंगे फर्स्ट टाइम तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे लिखा होगा apply for a loan in two minutes, tap to get started. तो जैसे अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी अमाउंट आपको ज़रूरत है उस अमाउंट को सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए मैं करता हूँ कि मुझे ज़रूरत है पचास हज़ार का, तो चलिए मैं स्टार्ट योर लोन एप्लीकेशन पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ देता हूँ वन नाइन नाइन सेवन, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हमने कंटिन्यू पे क्लिक किया, अब देखिए जो प्रिंसिपल अमाउंट जो मेरा अप्रूव्ड हुआ है अब ये पंद्रह सौ का अप्रूव्ड हुआ है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद select loan tenure sixty two days के लिए मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ और हमारा जो अकाउंट नंबर है वो यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद मैं अप्लाई पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद इस तरीके से लोन का एग्रीमेंट होगा, मैं उसको भी एक्सेप्ट कर लेता हूँ। एक्सेप्ट करने के बाद देख सकते हैं हमारा जो लोन है वो पंद्रह सौ का ये हुआ है। अब उसके डिटेल्स के अंदर ले जा करके आपको सारा चीज़ दिखाता हूँ। तो देखिए प्रोसेसिंग फीस जो है वो एक सौ उनचास रुपया कटेगा, जीएसटी सत्ताईस रुपया कटेगा। हमारे बैंक अकाउंट में जो पैसा डिस्ट्रीब्यूट होगा वो होगा तेरह सौ चौबीस रुपया और इंटरेस्ट कितना है नब्बे रुपया और मंथली इंटरेस्ट कितना है टू पॉइंट नाइन परसेंट और एनुअल परसेंटाइज रेट क्या है थर्टी फाइव परसेंट। तो यहाँ से आप सारा डिटेल्स देख लिए होंगे कि, कि इस Branch लोन एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए क्या-क्या इंटरेस्ट की ज़रूरत यहाँ पे लगता है। अब हम लोग एक चीज़ मेन पॉइंट यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि इन सभी लोन एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए आपका cibil स्कोर क्या होना चाहिए। तो इन सभी लोन एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए आपका जो cibil स्कोर होना चाहिए वो 720 से प्लस होना चाहिए। इक्विफैक्स cibil स्कोर जो कि 720 होना चाहिए। यदि 720 से नीचे है तब आप इस लोन एप्लीकेशन या फिर इस पांचों लोन एप्लीकेशन के साथ मत जाइए, आपका लोन अप्रूव्ड नहीं हो पाएगा। तो दूसरा एप्लीकेशन जो हमने ब्रांच आपके साथ डिस्कस किया, इसके अंदर सारा डिटेल्स आपको समझ में आ गया गया कि ये मिनिमम दो मंथ के लिए आपको लोन प्रोवाइड करता है और मैक्सिमम बारह मंथ तक के लिए ये लोन प्रोवाइड करता है। तो चलिए हम लोग तीसरा लोन एप्लीकेशन की ओर जाते हैं। तीसरा लोन एप्लीकेशन आता है एम पॉकेट और यह भी एनबीएफसी से रजिस्टर्ड है, किसी प्रकार के धोखाधड़ी का चांसेस नहीं है। यहाँ पे जो मेरा इनिशियल क्रेडिट लिमिट जो मिला है वो 500 से लेकर के 10,000 तक कम मिला है। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से अमाउंट टू you बोरो, कितना बोरो कर रहे हैं, ब्राउज कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं 1000, उसके बाद टेंजर तीस दिन से नाइन्टी डेज के लिए। अब यहाँ पे सारा डिटेल्स आप यहाँ से देख सकते हैं। टोटल अमाउंट जो हमने अप्लाई किया एक हज़ार का, डिडक्शन कितना होगा उनसाठ रुपया का, अमाउंट जो हमारे अकाउंट पर डिस्ट्रीब्यूट होगा वो होगा नौ सौ इकचालीस रुपया और अमाउंट मेरा टोटल मुझे देना पड़ेगा एक हज़ार चालीस रुपया। तो यहाँ से भी आप सारा डिटेल्स देख सकते हैं एम पॉकेट के लिए कि मुझे मेरा अमाउंट जो अप्रूव हुआ है वो है वन थाउजेंड का और जो मुझे रिपेमेंट करना है तीन महीने के बाद वो करना है एक हज़ार चालीस रुपया की, लगभग एक सौ रुपया ज़्यादा तीन महीना में मुझे देना है। तो तीसरा जो लोन एप्लीकेशन हुआ आपके साथ मैंने डिस्कस किया वो है एम पॉकेट लोन एप्लीकेशन। अब चलिए नेक्स्ट लोन एप्लीकेशन की ओर हम लोग जाते हैं।
नेक्स्ट जो लोन एप्लीकेशन आता है वो आता है स्मार्ट कॉइन लोन एप्लीकेशन। और यहाँ से देख सकते हैं हमने अठारह हज़ार का ऑलरेडी लोन लिया है और इसका डिटेल्स के अंदर ले जाकर के आपको दिखाते हैं। तो इसका तीन ईएमआई पे मुझे देना है अठारह हज़ार रुपया। इंटरेस्ट पर मंथ की बात करें तो लगभग ढाई परसेंट के आसपास इंटरेस्ट है, यानी कि तीन महीने के लिए मुझे मिला साढ़े सात परसेंट में। और ई एम आई जो है तिरसठ सौ एक रुपया का ई एम आई है। और लोन टेंजर कितने दिन के लिए मुझे मिला है, तीन मंथ के लिए मिला है। प्लेटफॉर्म चार्ज लगभग तीन हज़ार रुपया लिया गया है, यानी कि अठारह हज़ार में जो मेरे बैंक अकाउंट में जो पैसा ट्रांसफर हुआ था वो पंद्रह हज़ार और हमें रिपेमेंट करना है अठारह हज़ार। तो ये एक लोन एप्लीकेशन है। चौथा लोन एप्लीकेशन जो कि है स्मार्ट कॉइन। अब चलिए नेक्स्ट एप्लीकेशन की ओर हम लोग जाते हैं। नेक्स्ट लोन एप्लीकेशन आता है टार्डोफिना, जिसको कि राफेलो के नाम से जाना जाता है, R U F I L O. और ये सभी लोन एप्लीकेशन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे हमने राफेलो का व्यू डिटेल्स के अंदर क्लिक किया, अब आपको सारा डिटेल्स यहाँ पे दिखेगा। जो हमारा अमाउंट अप्रूव्ड हुआ था वो कितना हुआ था, बाईस हज़ार सात सौ चौरानवे रुपये का। और जो हमारे डिस्ट्रीब्यूट बैंक अकाउंट में हुआ था तो बीस हज़ार आठ सौ चौरानवे रुपया। और इंटरेस्ट रेट की बात करें तो इंटरेस्ट रेट चौबीस दिन के लिए मिला था और टेन सॉरी चौबीस परसेंट का मिला था। और टेंजर जो है सिक्सटी टू डेज का मिला था। और F I N C I P and F H report amount कितना कटा था, नौ सौ रुपया कटा था। तो ये टोटल पांच लोन एप्लीकेशन आज मैंने आपके साथ डिस्कस किया, तो आप इससे भी लोन ले सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट इस तरीके का कोई अच्छा वीडियो को लेकर के। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर इस तरीके का वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।